नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जेएनयू का रिजल्ट कब आएगा, एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकता है और क्या पॉसिबिलिटीज़ है। तो उसके पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊंगा, वो भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो वो थोड़ा देख लीजिएगा। जैसे इस बार जो जेएनयू का एंट्रेंस हुआ था वो बहुत सारे पेपर में, कुछ कुछ पेपर बहुत ईजी था। जैसे इकोनॉमिक्स का बात करूँ तो बहुत ईजी था। अगर मैं लाइफ साइंस का बात करूँ और कुछ कुछ लैंग्वेजेस का पेपर बात करूँ तो वहाँ पर क्वेश्चन बहुत ही इधर उधर था, मतलब पैटर्न जो था उस पैटर्न के अनुसार नहीं था जो बहुत दस साल से और पाँच साल से चल आ रहा है। तो इस बार पेपर थोड़ा डिले हो सकता है। मैं एक इंसिडेंट बता रहा हूँ। एक पेपर में क्या हुआ, मुझे एक स्टूडेंट बता रहा था कि सर ऐसा दुविधा में फंस गया। उन्होंने क्या दुविधा हो गया आपको, आप खा रहे पी रहे अच्छे से रह रहे, दुविधा क्या होगा? बोल रहे मैं जेएनयू का एंट्रेंस दिया था, हम लोग इस इसलिए आपको प्रॉब्लम हो रहा है। बोले नहीं, इसलिए नहीं प्रॉब्लम हो रहा है कि जेएनयू का एंट्रेंस दिया था, हम लोग किस लिए दिक्कत हो रहा है? तो बोल रहे कि सर मैं एंट्रेंस तो दिया था, आप बहुत सारा क्वेश्चन थोड़ा हम तुक्का मार दिए। तो मैंने उसको पूछा कि तुम तुक्का मार दिए तो क्वेश्चन पढ़े होंगे अच्छे से? पूछे वही तो दिक्कत था, क्वेश्चन पढ़ ही नहीं पाया। उन्होंने क्यों नहीं पढ़ पाया? तो बोले सर क्वेश्चन था ही नहीं। उन्होंने गजब बात। बोले सर आप बोले थे फिफ्थ ईयर तक प्रैक्टिस कर लेना, हम प्रैक्टिस कर लिए क्वेश्चन को, लेकिन ये नहीं समझे थे कि क्वेश्चन ही नहीं आएगा। ऐसा ऐसा पेपर आया जहाँ पर दस बीस दस पाँच क्वेश्चन ऐसा था जहाँ पर क्वेश्चन था नहीं, सिर्फ ऑप्शन था। तो मैंने इसको पूछा तो क्या किया तुम? बोले सर तुक्का मार दिया। बहुत बढ़िया बेटा, तुमको बिना क्वेश्चन तुम तुक्का मार के आ गए बिना पढ़े। तो बोला सर क्या करूँ, अगर तुक्का नहीं मारते तो उसको छोड़ दिया तो फिर नंबर ना दे, तो मैं तुक्का मार दिया कि एटलीस्ट अटेंड कर दूंगा तो नंबर तो मिल जाएगा। मैंने जो भी होगा वो एक, वो पेपर पर्टिकुलर क्वेश्चन जहाँ पर बिना क्वेश्चन का ऑप्शन था वो उसको रात मतलब कैंसिल कर दिया जाएगा, उसके लिए चिंता मत कीजिए। अब इस बार रिजल्ट थोड़ा डिले होगा तो आप उसके लिए चिंता मत कीजिए, उतना हड़बड़ाहट की कोई ज़रूरत नहीं है। आपके पहले जेएनयू जो एंट्रेंस किया गया है जे एन टी के थ्रू वो जल्दी निकाल देगा। अराउंड मिनिमम मैं अगर बात करूं कि कितना लेट हो सकता है, मिनिमम आपका बीस दिन, और मैं अगर मैक्सिमम बात करूं तो अराउंड वन मंथ पकड़ सकते हैं कि एग्ज़ाम के बाद, मतलब सब एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद। ऐसा नहीं कि आपका एग्ज़ाम हो गया उसके बाद आप बीस दिन पकड़ के हिसाब करें, फिर आप बोले मेरे पास आ गया कि सर, सर आप बताए थे कि बीस दिन के बाद तो आ जाएगा, अभी तो कुछ नहीं आया है। अब ऐसा ऐसा स्टूडेंट होता है कि मैं बोल देता हूँ तो सच में सोच लेता है कि पत्थर में लिखा हुआ लकीर है, सर बोल दिया तो हो जाएगा। भाई ऐसा नहीं है, मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कैसे हो सकता है, ऐसा बात नहीं कि बोल दिया तो ऐसे ही होगा, ठीक है। इतना इतना ट्रस्ट तो मैं खुद को भी ऊपर भी नहीं करता हूँ जितना आप लोग कर लेते हैं, तो ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन इतना भी नहीं करना है, फिर दिक्कत मुझे ही हो जाता है। तो बीस दिन रुकिए और एक एक महीना तक रुकिए, आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा। और स्टूडेंट्स को बुलाया जा रहा है कैंपस में, तो होपफुली आप लोग को भी बुलाया जाए कैंपस में, और जैसे जेएनयू पहले था ऐसे हो जाएगा मैं भी। तो don't worry for that कि आप लोग को भी एक एक साल तक आप लोग को ऑनलाइन में चलवा दिया, फिर आप एक साल के लिए कैंपस में घुमाने ले आ गया, ऐसा नहीं होगा। आप लोगों में भी जल्दी बुला ले, इसलिए स्टूडेंट्स यूनियन जो है वो पीछे पड़ा हुआ है और कैंपस कराने के लिए। तो don't worry for that. और कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, क्योंकि उसके लिए मैं कोई चार्ज नहीं करता हूँ या कोई पैसा आपसे मांगता नहीं हूँ। तो आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग कर सकते हैं और मैं मांगूंगा भी नहीं, ये मेरा काम है आप लोग को इन्फॉर्मेशन पहुँचाना, ठीक है।
तो हर बार वीडियो देखने के लिए, लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए, दोस्तों लोगों से शेयर करने के लिए और मेरा सरल से चेहरा हर बार देखने के लिए प्रेम पूर्वक आदरपूर्वक आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।